वन्स अगेन गुट मॉर्निक दियर स्टुटेंट्स वेलकम टो एक्सलेंस पॉइंट क्लासे बच्चों आज की क्लासे क्लास 8 के लिए मेरे पास बहुत डेमांड आ रही थी कि सर स्क्वेरें स्क्वेर रूट चाप्टर के MCQ कब आएंगे कब आएंगे तो बस आज आपका व हैं अगर हम 348 का स्क्वेर करते हैं दो इसका उनिट क्या होगा तो बच्चों सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूं कि स्क्वेर क्या होता है तो जैसे कि मानते हम टुके स्क्वेर की बात कर रहें सका मतलब होता है टू मल्टिपलाइबाइक इसका अंसर कितना ओगा 4 आ जाएगा जैसे कि मैं 3 square की बात कर रहा हूं तो इसका answer 3 into 3 कितना answer आ जाएगा 9 आ जाएगा question पोछा गया है कि 348 का मैं अगर square निकालूंगा तो उसका unit digit क्या होगा इसका मतलब क्या होगा बच्चो 348 multiply by 348 तो आपको focus किस में करना है safe or safe unit digit unit digit आपका first digit होगा अब देखिए 8 8 अगर मैं कराऊंगा तो 8 8 कितना होता है 64 होता है तो बच्चों यह 4 से end हो रहा है इसका मतलब option number C यहाँ पर correct हो जाना चाहिए अगला देखते हैं if a number ends with four dashes are there then it cannot be a perfect square वो perfect square नहीं हो सकता तो बच्चों यहाँ पे आप लोग याद रखेंगे कि अगर number 2, 3, 7 and 8 से अगर end होता है तो वो कभी भी perfect square नहीं हो सकता तो इसका answer number D correct हो जाएगा अब देखते हैं next question next two questions आपकी screen पे आचोके हैं बच्चों आइए start करते हैं इसकी solving question में क्या given है without adding find 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11 plus 13 कैसे find करें तो बच्चों जो आपका square and square root chapter है उसमें एक special method है जैसे हम number of terms count करके अगर उसका square कर देते हैं तो इसके equal हो जाता है आईए start करते हैं देखें कितने terms हैं 1,2,3,4,5,6,7 तो यहाँ पे 7 का square के बराबर हो जाएगा मतलब 49 आपका answer तो B यहाँ पे correct हो जाएगा क्यों ऐसा बोल रहे हैं हम तो बच्चों जैसी कि आपके पास square होते है 1,4,9,16 अगर आप इसको observe करेंगे तो इसका gap कितने का है बच्चों 3 का है simply इसका gap कितना है 5 है इसका gap कितना है तो 7 का है तो odd number pattern यहाँ पे हम observe कर सकते हैं इसलिए यहाँ पे यह rule apply हो जाता है अगला देखते हैं find the numbers between 122 square and 123 square तो बच्चों यहाँ भी एक technique observe करते हैं क्या formula होता है 2 into smaller number 2 into smaller number तो यहाँ बच्चों smaller number क्या है 122 है तो 2 into 122 जब हम करेंगे तो answer आ जाएगा 244 तो यहाँ पे option number भी correct हो जाएगा अब देखते हैं next question question number 5 और 6 आपकी screen पे आ चुके हैं बच्चों आएए start करते हैं इसकी solving question में given है एक pattern और आपको इसे complete करना है तो जैसे इस pattern को हम observe करेंगे तो बच्चों यहाँ पे देखी 11 square 121 होता है जो कि दिया हुआ है 101 का square 10201 देखी यहाँ पे 2 की position यहाँ गए और जितने 0 यहाँ है यहाँ भी इतने 0 आ गए है यहाँ पे 2 0 है तो यहाँ भी 2 0 आ गए तो यहाँ पे अगा 3 0 है तो 1 और 3 0 यहाँ लग जाएंगे फिर 2 आ जाना चाहिए फिर 3 0 और फिर 1 तो इस जैसा similar आपको भी option में correct हो जाना चाहिए आगे देखते हैं find a square of 48 तो बच्चों 48 का square निकालना तो simply आपको 48 multiply by 48 कर देना अब आप कोई सी भी method यहाँ पर यूज कर सकते हैं आपको अगर डारेक्ट multiply करने तो mcq base में डारेक्ट multiply कर सकते हैं इसका answer कितना आ जाएगा 2 3 0 4 एक shortcut method आपको मैं बताता हूं अगर आपके पास कोई भी number है जो की 50 के पास है तो आप कैसे निकाल सकते हैं 25 से अब देखिए 48 कितना चोटा है इससे 2 चोटा है तो minus 2 करेंगे और 2 का square कर लेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर 23 और 2 का square यहाँ पर double digit में लिखना पड़ेगा तो 0 4 तो 2 3 0 4 यहाँ पर answer हो जाता है अगर आप सीखना चाहते हैं तो method की link मैंने description में दी हुई है और आप आई बटन में चेक कर लेंगे तो आपको मिल जाएगी अब देखते हम अपना next question question no.7 और 8 बच्चों आपकी screen पर है आईए start करते हैं question में क्या given है the pythagorean triplet is valid for dash triangle जो pythagorean triplet रहता है बच्चों वो कौन से triangle के लिए valid रहता है तो जैसा कि हम सबको मालूम है कि pythagoras theorem और pythagorean triplet दोनों ही right angle triangle के लिए valid होते हैं तो यहाँ पर option c correct हो जाता है अगला देखते है which of the following is a pythagorean triplet तो बच्चों अगर कोई भी term यहाँ पर pythagoras theorem को satisfy कर देता है तो वो pythagorean triplet कहला जाएगा जैसे कि यहाँ पर longest side जो रहेगी वो हमेशा hypotenuse बनेगी base और perpendicular आप किसी को भी consider कर लो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा p square plus b square is equal to क्या होता है बच्चों h square तो यहाँ देखे 2 square plus 4 square is equal to 5 square 2 का square यहाँ पर 4 plus 16 is equal to 25 तो 20 is not equal to 25 तो यहाँ तो पहला वाला गलत हो गया अगला देखते हैं यहाँ पर 6, 8 और 10 तो यहाँ पर यह hypotenuse हो जाएगा 6 square plus 8 square is equal to 10 square होना चाहिए तो यहाँ पर 36 plus 64 is equal to 100 तो यहाँ पर 100 is equal to 100 आ गया मतलब यह valid है और option number b यहाँ पर correct हो जाएगा अब देखते हैं next one option number 9 और 10 बच्चों आपकी screen पर आचुका है आईए start करते हैं question में क्या given है जो pythagorean triplet होता है बच्चों उसकी 3 sides क्या क्या होती है तो जैसा कि हमको पता है smallest side जो होती है वो 2m next होती है m square minus 1 और hypertonous जो होती है m square plus 1 तो बच्चों कुछ इस type का एक right angle triangle अगर हम बना लें तो यहाँ पर एक side हो जाएगी 2m m square minus 1 और last side हो जाती है m square plus 1 तो यहाँ पर option number c correct हो जाता है अगला देखते हैं mind the square root of 576 तो बच्चों बिना square root की method apply किये कैसे find out करें options के help से यहाँ पर देखेंगे तो बच्चों यह देखेंगे 6 से end हो रहा है तो 6 से ending होने में हमारे पास 2 फंडा होता है या तो 4 का square 16 हो जाए तो मतलब यहाँ पर square root या तो इसका 4 से end होगा या तो 6 का square 36 हो जाए तो या तो यह यहाँ पर 6 आ जाएगा तो यहाँ पर देखेंगे यह वालत तो नहीं हो सकता option number a तो हो ही नहीं सकता अगला देखें यहाँ पर 26, 24 और 34 यहाँ पर 3 option बच रहें अगला देख लेता है यहाँ तो बच्चों यहाँ पर 34 होने की भी possibility नहीं होते क्यों नहीं हो सकते यहाँ पर क्योंकि अगर आप observe करें तो 30 का square कितना होता है थर्टी का square 900 होता है यह कितना है 576 है तो यहाँ पर 34 भी नहीं हो सकता दो option बच रहें आपके पास 26 या फिर 24 तो आप क्या कीजिए इसके mid का number क्या है अपने पास 25 25 का square निकाले 25 का square निकालने की बहुत आसान process होती है आपको एक आगे बढ़ा देना है तो यहाँ बच्चों 23 कितना हो जाता है 6 हो जाता है 5 का square 25 कितना answer है 625 अब यह जो number है यह 625 से तो छोटा है मतलब 26 नहीं हो सकता तो आपके पास क्या answer आ जाएगा यहाँ पे 24 आ जाएगा अब देखते हैं next one question number 11 और 12 बच्चों आपकी screen पर आचोके हैं जो की solving based question है आईए start करते हैं इसकी solving question में क्या given है 3 into under root of 144 minus 20 solve कैसे करेंगे सबसे पहले 3 multiply by under root of 44 बच्चो 144 का square root क्या बदावर 12 होता है minus 20 board mask के rule के according multiply पहले solve होता है तो 12 3 हो जाएगा 36 minus 20 कर दो गया तो 16 answer आ जाएगा option B के साथ आप चले जाना अगला वाला है यहाँ पे under root के अंदर 169 plus under root के अंदर 144 minus under root के अंदर 64 easy type के question है यहाँ पे under root के अंदर 169 13 का होता है plus under root के अंदर 144 12 का होता है minus under root के अंदर 64 क्या होता है 8 होता है 12 minus 8 12 minus 8 आप solve कर देना कितना हो गया यहाँ पे 4 हो गया वह 13 को add करा दो कितना हो जाएगा 17 हो जाएगा अब आप बोल सकते हो sir board mask के rule के according plus पहले करा सकते है minus बाद में करा सकते है आप लोग जैसे करना चाहो कर सकते हो अगर मैं 13 plus 12 करता तो 25 आता और 25 minus 8 करते तो भी आपके पास 17 answer आता तो दोनों में से कोई सी भी method आप करो आपके पास answer same आना है अब देखते है next question अगले questions आपके screen पर आचोके हैं आए Master start करते हैं बचों question में given है underroot के अंदर 400 plus underroot के अंदर 64 whole divided by underroot के अंदर 144 तीनों के values हमको पता है यहाँ पर underroot के अंदर 400 होता है 20 plus underroot के अंदर 64 होता है 8 divided by underroot के अंदर 144 12 के बडाबर होता है एड करा देंगे तो यह हो जाएगा 28 upon 12, 4 से आप cancel करा दीजे, 47 हो जाता है, यहाँ पे 43 है, 7 by 3, option number B में यह correct हो जाएगा, अगला देखते हैं, under root के अंदर 1024, shortcut method भी apply कर सकते हैं आप, but मैं यहाँ पे आपको सला यही दूँगा, कि आप prime factorization की तरफ जाएं, इससे आपकी practice ह होगे, आई यह start करते हैं, prime factorization method, यहाँ पे 1024 है, सबसे पहले 2 से अगर आप divide करें, कितना बचेगा, आपके पास 5 time में, 1 time में, और 2 time में, यहाँ पे एक बार 2 से और, कितना बच जाएगा, 256, अगला फिर 2 से यहाँ पे divide करते हैं, कितना बच गया, आपके पास 1 जा, फिर यहाँ पे 8 times में जाएगा, फिर 2 से करते हैं, आप यहाँ पे 64, अगला फिर 2 से आप करेंगे, यहाँ पे 32, फिर आप 2 से एक बार कर लेंगे, यहाँ पे 16, 2 से कर लेंगे, यहाँ पे 8, अगला 2 से करेंगे, आप फिर 4, फिर 2 से करेंगे, तो last में 2, और 2 से करेंगे, तो 1 अब कितनी बार आ रहा है, 1 pair, 2 pair, 3 pair, 4 pair, और 5 pair तो यहाँ पे कोल मिला के आपके पास आएगा 2 square, multiply by 2 square, multiply by 2 square, and last multiply by 2 square इस पूरे का आपके पास जब under root आएगा तब आपके पास answer आएगा तो under root और square cancel कर देते हैं एक दूसरे को जैसा कि हमको पता है यहाँ पे तो आपके पास 2 into 2 into 2 into 2 into 2 तो 2 2 is 4, 4 2 is 8, 8 2 is 16, and 16 2 is 32 तो option number B correct हो जाएगा, अब देखते हैं next question next two questions आपकी screen पर आचुके हैं, इन दोनों questions का बच्चों कोई shortcut नहीं आपको पूरी method से यहाँ पर question solve करना पड़ेगा, तो बहुत ध्यान से इस video को देखेंगे आईए start करते हैं, सबसे पहले question पूछा गया है what number should be multiplied to 432 to make it a perfect square तो सबसे पहले इसका prime factorization करके देख लेते हैं तो यहाँ पर अगर मैं 432 की बात करूँ, तो सबसे पहले 2 से जा रहा है 2 2s, 2 1s, 2 6s, 12 अगली बार में देखें, तो फिर 2 से जा रहा है, 1s, 0s and 8 times again 2 से, यहाँ पर आजाएगा 5, 4 next किसे जाएगा, again 2 से, क्योंकि अभी भी last में 4 आ रहा है 27 बच जाएगा, 27, 3 के table में आते है तो 3 से जाएगा, यहाँ पर 9, अगली बार में देखे, 3 से जाएगा last 3 से जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा 1 pairing बना लिजे, देखें यहाँ 2 की pairing बन रही है यहाँ बन रही है, यहाँ बन रही है अगला वाला same pattern का question है बस यहाँ पे divide हो गया है तो 2800 यहाँ पे 2800 का हम prime factorization करते हैं सबसे पहले 2 से जाएगा 1400 फिर 2 से चला गए यहाँ पे तो कितना बच जाएगा 700 अगली बार में फिर 2 से जाएगा तो कितना बचा 350 फिर 2 से यहाँ पे चला जाएगा तो 1 जा 7 जा 14 और 5 जा अब 175 किसे जाएगा तो बच्चों यहाँ पे देखें 5 प्लस 1 6 तो यहाँ पे 5 से ही जाना चाहिए क्योंकि 3 से भी यह नहीं जा रहा है अगला देखते हैं 5 से 5 3 जा 15 और यहाँ बच्चों कितनी बार में जाएगा 5 से अगली बार में फिर 5 से जाएगा 7 और लास्ट में 7 बचेगा तो 1 पेरिंग बना के देख लेते हैं यहाँ दो की यहाँ दो की यहाँ दो की 7 बच गया है तो यहाँ पे option number C correct हो जाएगा अब देखते हैं next one question number 17 17 और 18 बच्चों आपकी स्क्रीन पर आचोका है आई यह start करते हैं इसकी solving question में क्या given है find the number of rows and column for the school grade if 3025 students are there and the number of rows is equal to number of column 3025 क्या है यहाँ पर आपको prime factorization निकालना पड़ेगा तो चलिए start करते हैं सबसे पहले 2 से divide करने कोशिश करते है last five है नहीं होगा three से start करते हैं यहाँ पर तो three का rule क्या होता है बच्चों three plus zero plus two plus five add करके देखें 10 आ रहा है यहाँ पर मतलब three से भी नहीं होगा five से कर लेता हैं यहाँ पर यहाँ पर देखें five six जा thirty अब twenty five क्योंकि एक साथ ले रहे तो zero आएगा फिर five times में फिर five से करके देखते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर देखें five one's a five ten बचा five two's a और five one's a one twenty one eleven की table में आता है तो यहाँ eleven हो जाएगा और फिर eleven one दो-दो की pairing बनाएंगे यहाँ पर five square into eleven square का क्या हो जाएगा बच्चों under root हो जाएगा तो यहाँ पर five into eleven कितना अंसर आजाएगा आपके पास 55 तो यहाँ पर d option correct हो जाएगा अगला देखते हैं find the number of digits in the square root of one zero two four तो बच्चों जब भी even number हो तो आपको n by two formula लगाना और odd number के लिए n plus one divided by two अभी यह even number है even number of digits होनी चाहिए यहाँ पर to answer आजाएगा भी option correct हो जाएगा तो यहाँ पर आपको digits देखने हैं अब देखते हैं last two questions आज के last two questions आपकी screen पर आ चुके हैं अगला question pythogorous theorem पर based है क्या formula होता है P square plus B square is equal to H square perpendicular यहाँ पर 15 दिया हुआ 15 square plus X square is equal to 17 square 15 का square कितना है बच्चों 15 का square 225 होता है plus X square is equal to यहाँ पर कितना हो जाएगा 289 जो कि 17 का square होता है X square is equal to 289 minus कितना हो जाएगा 225 X square is equal to 64 X is equal to root over 64 मतलब 8 के बराबर हो जाएगा तो यहाँ पर option number A correct हो जाएगा अगला देखते हैं what number should be subtracted to 501 to make it a perfect square तो बच्चों यहाँ पर आपके पास long division method लगेगी long division method की अगर video आपने नहीं देखी है तो वो भी description में available है यहाँ पर देखिए 501 अब यहाँ पर pairing कैसी होगी 1 और 2 की सबसे पहले 2, 2, 4 यहाँ पर जाएगा जितना number multiply कराते हैं add कराते हैं यहाँ बचेगा 4, 1, 0, 1 तो यहाँ पर अगर मैं 2 लूँगा 42 into 2 कितना हो जाएगा 84 हो जाएगा subtract करा लेंगे आप यहाँ पर 17 बचेगा remainder तो remainder जो बच्चों होता है वही answer हो जाता है तो 17 कहा है C option में C option यहाँ पर correct हो जाएगा आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो जरा सा अभी आपके लिए helpful है तो प्लीज इसे like करें share करें अपने friends के साथ और अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो इसे subscribe कर ले और bell icon प्रेस करें ताकि मेरी latest videos, updates और tricks आप तक पहुंच थी रहे मैं मिलूँगा अगले interesting lecture के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखें Thank you and have a nice day